मार्केट जैसी नमकीन खस्ता मठरी अब घर पर। हाँ जी तो हम बनाएँगे मार्केट जैसी उससे भी अच्छी खस्ता नमकीन मठरियाँ घर पर ही और आप इसे दिवाली पर बना सकते हैं, किसी भी त्यौहार पर बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सेविता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चलिए आज की recipe की शुरुआत करें। सबसे पहले हम ले लेंगे एक कप गेहूँ का आटा, एक कप मैदा, किसी भी कटोरी या कप से आप मेज़र कर सकते हैं और आधा ही कप कटोरी मैंने लिया है सूजी बारीक वाली, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच कसूरी मेथी और आधा चम्मच से थोड़ी कम मैंने कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर लिया है। तो ये सब इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें जाएगा एक चम्मच नमक और ये रहा चार छोटे चम्मच जितना तेल। तो आप घी का यूज़ भी कर सकते हैं और ये है बेकिंग पाउडर। तो बेकिंग पाउडर आधे चम्मच से मैंने कम लिया है और ये भी ले लेंगे, इससे अच्छा खस्ता मठरियाँ हमारी बनेगी और अच्छे से इस मोयन को हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए, मिक्स कर दिया है मैंने। इस तरह से मुट्ठियाँ बननी चाहिए, इतना ऑयल तो इसमें होना चाहिए। अब हम इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डालकर एक डो लगाएँगे तो हमें बहुत मल मल कर और सॉफ्ट डो नहीं बनाना है। जस्ट हम ज्वाइन करेंगे बस इस आटे को। तो देखिए इस तरह से हमें आटे को इकट्ठा करना है। ये देखिए सारा इकट्ठा कर लिया, इसे बहुत सॉफ्ट भी नहीं करना है। रेस्ट करने के लिए रख दिया था पाँच मिनट। अब हम मठरियों को शेप दे देंगे। आप चाहे जिस शेप में इसे बना सकते हैं। छोटी छोटी सी इस तरह से लोइयाँ तोड़ लें, हाथ पे लें, बहुत ज़्यादा मसल कर गोल नहीं कीजिएगा, हल्का सा। और देखिए इस तरह से हथेली या अंगूठे की हेल्प से इसे बना ले। पतला नहीं बनाना है, थोड़ा मोटा ही रखना है, तभी ये अच्छी होंगी। इस तरह से हम बना लेते हैं, फिर बाद में इसमें चाकू से हम होल करेंगे। ये देखिए चाकू ले लेते हैं और इस तरह से ऐसे कट लगा देते हैं ताकि ये तेल में जाके फूले ना, नहीं तो ये फूल जाएँगी। ये हो गई। अब हम इसे फ्राई करने की प्रोसेस में चलते हैं। तो तेल हमें बहुत कम ही गरम चाहिए, हाई फ्लेम पे भी नहीं चाहिए, लो फ्लेम पे रखिएगा। और आप देख रहे होंगे तेल हल्का गरम है और बस इस तरह से मठरियाँ डाल दीजिए जितनी आपकी कढ़ाई में आ जाती हैं। और जैसे ही ये फ्राई होने लगेंगी, धीरे-धीरे ऊपर आने लगेंगी इस तरह से, और फिर इन्हें पलटिए आप।
हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इन्हें फ्राई करना है, हाई फ्लेम पर नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से तो डार्क हो जाएँगी और अंदर से सॉफ्ट रह जाएँगी। तो आप किचन का कोई दूसरा काम कर दीजिए, कर लीजिए, तब तक इसे लो फ्लेम पे करके रख दीजिए। बीच बीच में इसे पलटते रहिए तो मठरियाँ हमारी फ्राई हो जाएँगी। थोड़ा टाइम लगता है इन्हें फ्राई होने में। ये देखिए, ये फ्राई हो गई है, ब्राउन हो गई तो हमने निकाल लिया है। इसी तरह से हम सारी बैचेस फ्राई कर लेंगे। खाने में बहुत ही अच्छी लगेंगी, आप कभी भी इन्हें बना सकते हैं, चाय के साथ खाने के लिए भी बढ़िया रहेंगी। तो दोस्तों, recipe पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अब किसी नए अच्छे से वीडियो में किसी अच्छी सी recipe के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.